क्या प्रियंका चोपड़ा और दीपिका पादुकोण के हैं fake social media followers? Mumbai crime branch करेगी अब fake social media followers scam की जांच। Fake social media followers scam में प्रियंका और दीपिका से होगी पूछताछ। मुंबई Crime Branch की fake social media followers scam की जांच जैसे जैसे आगे बढ़ती जा रही है, इसके खुलासे बेहद चौंकाने वाले सामने आ रहे हैं। जांच का सबसे बड़ा चौंकाने वाला पहलू है बॉलीवुड सेलिब्रिटी दीपिका पादुकोण और प्रियंका चोपड़ा के साथ 10 सेलिब्रिटीज के नाम fake followers की लिस्ट में शामिल हैं। इन fake followers को इंस्टाग्राम की भाषा में बोट्स कहा जाता है। अब Mumbai Police जल्द ही इन तमाम सेलिब्रिटीज से पूछताछ कर सकती है। आने वाले हफ्ते में ये पूछताछ शुरू होगी, जिसमें Crime Branch के सूत्रों के मुताबिक करीब 100 से 150 लोगों का स्टेटमेंट लिया जाएगा। स्टेटमेंट लेते वक्त पुलिस इन तमाम सेलिब्रिटीज से उन्हें फॉलो कर रहे फॉलोअर्स के नंबर को प्रूफ करने के लिए कहेगी। यानी सेलिब्रिटीज को साबित करना होगा कि उसके फॉलोअर्स पूरी तरह से असली हैं, न कि उन्होंने इन्हें किसी कंपनी से खरीदा है। अभी तक इस मामले में 18 लोगों से पूछताछ की गई है, जिनमें से लगभग सभी बॉलीवुड या टेलीविजन इंडस्ट्री से आते हैं। इनमें निर्माता, निदेशक, एक्ट्रेस के अलावा makeup artist, choreographer, assistant director जैसे कई लोग शामिल हैं। ये सभी बॉलीवुड के सेकंड ग्रेड सेलिब्रिटीज हैं। इसके साथ मुंबई Crime Branch ने फ्रांस सरकार को एक लेटर लिखा है, जिसमें फॉलोअर्स कार्ड डॉट कॉम से जुड़े मुख्य लोग जो फ्रांस में रह रहे हैं उनके बारे में जानकारी मांगी है। आपको बता दें कि अभी तक Crime Branch ने करीब अड़सठ ऐसी कंपनियों की शिनाख्त की है जो इस तरह से fake social media followers racket चला रही हैं। पुलिस ने पहले ही अभिषेक नाम के शख्स को गिरफ्तार कर लिया था और पुलिस की माने तो उन्होंने एक और शख्स से इस मामले में पूछताछ की है। अब पुलिस koi na mitra के मामले को भी इसी फेक सोशल मीडिया स्कैम के अंतर्गत ही छानबीन करने वाली है। इसमें पुलिस ने साहिल खान नाम के एक शख्स को भी पहचान की है। Crime Branch के मुताबिक ये पूरा सिस्टम कॉस्ट पर पोस्ट पर चलता है, यानी हर प्रभावशाली सोशल मीडिया यूजर का एक तय रेट होता है। जिसके ज्यादा फॉलोअर्स होते हैं उसे किसी भी ब्रांड से जुड़ी सोशल मीडिया पोस्ट डालने के हिसाब से उतने ही ज्यादा पैसे मिलते हैं। इसीलिए कई बॉलीवुड और टेलीविजन से जुड़ी हस्तियां इस तरह की कंपनियों से फेक सोशल मीडिया फॉलोअर्स के लिए डील करती है। इसकी मुख्य वजह इंटरनेट पर डिजिटल फुटप्रिंट का मौजूद होना है। इन डिजिटल फुटप्रिंट्स के जरिए किसी भी एडवर्टाइजर को ये पता चलता है कि कौन से सेलिब्रिटी के सोशल मीडिया पर कौन सी पोस्ट पर कितने लाइक्स आए, कितने फॉलोअर्स हैं, किस आयु वर्ग ग्रुप के हैं। इसी हिसाब से फिर कंपनियां या बड़े ब्रांड्स इन पर पैसा खर्च करते हैं। Crime Branch को पूरा यकीन है कि तमाम सोशल मीडिया नेटवर्किंग कंपनियों की सुरक्षा में अतिक्रमण हुआ है और अब ये भी Crime Branch की जांच के दायरे में आ गई है।